दोस्तों नमस्कार। महाराष्ट्र सरकार में घोटाले दोस्तों बहुत ही ज्यादा आम होते जा रहे हैं। आए दिन किसी न किसी नेता पर करोड़ों रुपए के घोटाले के खुलासे होते रहते हैं और दोस्तों इन खुलासों में सबसे ज्यादा और बड़ी भूमिका निभा रहे हैं महाराष्ट्र BJP के नेता किरीट सोमैया। अब उन्होंने एक और 100 करोड़ रुपए के घोटाले के आरोप शिवसेना नेता पर लगा दिए हैं। किरीट सोमैया ने दोस्तों घोटाले का खुलासा किया तो उनके ऊपर हमला भी कर दिया गया। भारतीय जनता पार्टी के नेता किरीट सोमैया के कार पर हमला किया गया है। किरीट सोमैया ने ट्वीट करके जो है खुद इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने शिवसेना के कार्यकर्ताओं पर हमले का आरोप लगाया है। किरीट सोमैया ने ट्वीट किया कि शिवसेना के गुंडों ने मेरी कार पर हमला किया है। शिवसेना के कार्यकर्ताओं ने कार पर तीन पत्थर दोस्तों फेंके, ये कार के शीशों से टकराए, यहां पर मैं बैठा हुआ था। इस तरीके का ट्वीट किरीट सोमैया की तरफ से किया गया। उन्होंने दावा किया है। सोमैया ने बताया कि उनके काफिले में पुलिस वाहन भी था। यह हमला तकरीबन साढ़े बारह बजे हुआ। इस वक्त उनकी कार वाशिम में थे। दरअसल किरीट सोमैया ने दोस्तों शिवसेना सांसद भावना गावली की बालाजी पार्टिकल बोर्ड फैक्ट्री पर 100 करोड़ रुपए के घोटाले का गंभीर आरोप लगाया है। इसी की जांच को लेकर किरीट सोमैया वाशिम पहुंचे थे। उन्होंने गुरुवार को ट्वीट करके बताया दोस्तों कि 20 अगस्त को वाशिम जाएंगे। यहां वे शिवसेना सांसद भावना गावली और उनके ग्रुप के द्वारा किए गए 100 करोड़ रुपए के घोटाले का पर्दाफाश करेंगे। तो दोस्तों इसी के सिलसिले में जो किरीट सोमैया है वो वाशिम पहुंचे थे। जैसे कि उन्होंने आरोप लगाया कि जो सांसद हैं दरअसल शिवसेना की, उनकी कंपनी की तरफ से 100 करोड़ रुपए का घोटाला किया गया है। उन्होंने 100 करोड़ के घोटाले के गंभीर आरोप लगाए हैं। तो इसी के सिलसिले में वो वहां पर पहुंचे थे कि इस मामले की जो है जानकारी देनी चाहिए इन्वेस्टिगेटिव एजेंसियों को, ताकि इस मामले की इन्वेस्टिगेशन हो सके। लेकिन उनकी कार पर स्याही फेंकी जाती है, पत्थर से हमले किए जाते हैं, वो भी तब जब उनके कॉन्वॉय में दोस्तों पीछे पुलिस वाहन भी मौजूद थे। बावजूद उसके इस तरीके की गुंडागर्दी वहां पर देखने के लिए मिलती है। तो दोस्तों ये बहुत ही आम होता जा रहा है। पहले ही शिवसेना के बड़े-बड़े नेता अपने आप को गुंडे घोषित कर चुके हैं। वो कहते हैं कि हम सर्टिफाइड गुंडे हैं। तो ये जो हरकतें दोस्तों निकलकर सामने आ रही, ये कहीं ना कहीं शिवसेना के कार्यकर्ताओं से जो है एक्सपेक्टेड है कि जब भी उनकी क्रिटिसिज्म शुरू होती है, उनके ऊपर अगर कोई भी खुलासा करता है, कोई भी आरोप लगाता है, तो उन्हें कतई बर्दाश्त नहीं होता है। और जो है बात करते हैं इनके नेता लोकतंत्र की हत्या की।
तो दोस्तों, ये कि ये बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, 100 करोड़ रुपए घोटाले के आरोप लगे हैं Shiv Sena के सांसद पर, जो कि BJP नेता किरीट सोमैया ने लगाए हैं, और उनकी गाड़ी पर अचानक से हमला भी हो जाता है। जो ये दोस्तों क्रूरता लगातार निकलकर सामने आती है महाराष्ट्र की महाविकास अघाड़ी सरकार के कार्यकर्ताओं की तरफ से, उनके नेताओं की तरफ से, इसे लेकर आप लोगों की क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बने बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।